इर्मयाह भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय 28 फिर उसी वर्ष के अर्थात यहुदा के राजा सित्किया के राज्य के चौत्य वर्ष के पाच्वों महने में अज्जूर का पुत्र हनन्याह जो गिबुन का एक भविश्वक्ता था उसने मुझसे यहुआ के भवन में या कहता है कि मैंने बाबुल के राजा के जुए को तोड़ डाला है यहुआ के भवन के जितने पात्र बाबुल का राजा नवुखदनेजर इस थान से उठाकर बाबुल ले गया उन्हें मैं दो वर्ष के भीतर फिर इस इस इस्थान में ले आऊंगा और यहुदा के राजा यहुआ याकिम का पुत्र यकोन्याह और सब यहुदी बंधुए जो बाबुल को गए है उनको भी मैं इस थान में लवटा ले आऊंगा क्योंकि मैंने बाबुल के राजा के जुए को तोड़ दिया है यहुआ की यही वानी है इर्मया नभी ने हनन्याह नभी से याज को और उन सब लोगे सामने जो यहुआ के भौन में खड़े हुए थे कहा आमीन यहुआ ऐसा ही करे जो बाते तुने भविश्वानी करके कही है कि यहुआ के भवन के पात्र और सब बंधुए बाबुल से इस थान में फिराएंगे उन्हें यहुआ पूरा करे तो भी मेरा यह वचन सुनो जो मैं तुम्हें और सब लोगों को कह सुनाता हूँ जो भविश्वक्ता प्राचिनकाल से मेरे और तेरे पहले होते आये थे उन्होंने तो बहुत से देशो और बड़े-बड़े राज्यों के विरुध युद्ध विपत्ति और मरी के विशय भविश्यवान कि यह सच्मूच यहवा का भेजा हुआ है तब हनन्याह भविश्वक्ता ने उस जुए को जो इर्मयाह भविश्वक्ता की गरबदन पर था उतार कर तोड़ दिया और हनन्याह ने सब लोगों के सामने कहा यहवा यो कहता है कि इसी प्रकार से मैं पूरे दो वर्ष के भीत बावुल के राजा नवुखद्नेजर के जुए को सब चातियों की गरदन पर से उतार कर तोड़ दूँगा तब इर्मयाह भविश्वक्ता चला गया जब हनन्याह भविश्वक्ता ने इर्मयाह भविश्वक्ता की गरदन पर से जुआ उतार कर तोड़ दिया उसके बाद यहवा का यहवचन इर्मया के पास पहुचा, जाकर हरन्या से यह कहा, कि यहवा यो कहता है, कि तुने काट का जुआ तो तूड़ दिया, परंतु ऐसा करके तुने उसकी संती लोहे का जुआ बना दिया है, क्योंकि इस्राइल का परमिशुर सेनाव का यहवा यो कहता है, कि म मैं इन सब जातियों की गर्दन पर लोहे का जुआ रखता हूँ, कि बाबुल का राजा नदुखनेसर के आधिन रहे, और इनको उसके आधिन होना पड़ेगा, और मैदान के जीव जंतु भी मैं उसके वश में कर देता हूँ, और इर्मयाह नभी ने हनन्याह नभी से यह भी कहा, कि हे हनन्याह, देख, यहोवा ने तुझे नहीं भेजा, तुने इन लोगों को जुटी आशा दिलाई है, इसलिए यहोवा तुझसे यो कहता है, कि देख, मैं तुझको पुथ्वी के उपर से उठा दूँगा, इसी वर् कोवा की और से फिरने की बाते कही है, इस वच्चन के अनुसार, हनन्याह उसी वर्ष के साथ में महिने में मर गया, प्र.